जय गुरु जी। भगवान विष्णु द्वारा पठित शिव सहस्र नाम स्तोत्र। सूत उवाच, श्रूयतां भो ऋषिश्रेष्ठा, येन तुच्छो महेश्वरः, तदहं कथाम्यहद्य शैवं नाम सहस्रकम। सूची बोले, मुनिवरों, सुनो, जिससे महेश्वर संतुष्ट होते हैं, वह शिव सहस्र नाम स्तोत्र आज मैं तुम सबको सुना रहा हूँ। विष्णुवाच, शिवो हरो मृडो रुद्रः पुष्करः पुष्पलोचनः, अर्थिगम्य सदाचार शर्वशंभुर्महेश्वरः। भगवान विष्णु ने कहा, शिव कल्याण स्वरूप भक्तों के पाप ताप हर लेने वाले, सुखदाता दुख दूर करने वाले, आकाश स्वरूप पुष्प के समान खिले हुए नेत्र वाले, प्रार्थियों को प्राप्त होने वाले, श्रेष्ठ आचरण वाले, संहारकारी, कल्याण निकेतन, महान ईश्वर। चंद्रापीडश्चंद्रमौलिर्विश्वं विश्वभरेश्वरः वेदांतसारसन्दोह कपाली नीललोहित। चंद्रमा को शिरोभूषण के रूप में धारण करने वाले, सिर पर चंद्रमा का मुकुट धारण करने वाले, सर्वस्वरूप विश्व का भरण पोषण करने वाले श्री विष्णु के भी ईश्वर, वेदांत के सार तत्व, सच्चिदानंदमय ब्रह्म की साकार मूर्ति, हाथ में कपाल धारण करने वाले, गले में नील और शेष अंगों में लोहित वर्ण वाले। ध्यानाधरो अपरिच्छेद्यो गौरीभर्ता गणेश्वरः अष्टमूर्तिर्विश्वमूर्तिर्स्त्रीवर्ग सर्ग साधना। ध्यान के आधार, देश काल की वस्तु की सीमा से अविभाज्य, गौरी अर्थात पार्वती जी के पति, प्रमद गणों के स्वामी, जल, अग्नि, वायु, आकाश, सूर्य, चंद्रमा, पृथ्वी और यजमान, इन आठ रूपों वाले अखिल ब्रह्मांडमय विराट पुरुष, धर्म, अर्थ, काम तथा स्वर्ग की प्राप्ति कराने वाले। ज्ञान गम्यो दृढ़ प्रज्ञो देवदेवस्त्रिलोचनः वामदेवो महादेव पटु परिवृढ़ो दृढ़ः। ज्ञान से ही अनुभव में आने के योग्य, सुस्थिर बुद्धि वाले, देवताओं के भी आराध्य, सूर्य, चंद्रमा और अग्नि रूप तीन नेत्रों वाले, लोक के विपरीत स्वभाव वाले देवता, महान देवता ब्रह्मादिकों के भी पूजनीय, सब कुछ करने में समर्थ एवं कुशल, स्वामी, कभी विचलित न होने वाले। विश्वरूपो विरूपाक्षो वागीश शुचिसत्तमः सर्वप्रमाण संवादी वृषांको वृषवाहना। जगत स्वरूप, विकट नेत्र वाले, वाणी के अधिपति, पवित्र पुरुषों में भी सबसे श्रेष्ठ, संपूर्ण प्रमाणों में सामंजस्य स्थापित कराने वाले, अपनी ध्वजा में वृषभ का चिन्ह धारण करने वाले, वृषभ या धर्म को वाहन बनाने वाले। ईश पिनाकी खट्वांगी चित्रवेशिश्चिरन्तनः तमोहरो महायोगी गोप्ता ब्रह्मा च धूर्जिटः। स्वामी या शासक, पिनाक नामक धनुष धारण करने वाले, खाट के पाए की आकृति का एक आयुध धारण करने वाले, विचित्र वेशधारी, पुराण अनादि पुरुषोत्तम, अज्ञान अंधकार को दूर करने वाले, महान योग से संपन्न, रक्षक, सृष्टिकर्ता, जटा के भार से युक्त। काल काल कृतिवासा सुभग प्रणवात्मकः उन्नद्र पुरुषो जुष्यो दुर्वासा पुरुषासनः। काल के भी काल, गजासुर के चर्म के वस्त्र के रूप में धारण करने वाले, सौभाग्यशाली, ओंकार स्वरूप अथवा प्रणव के वाच्यार्थ, बंधन रहित, अंतर्यामी आत्मा, सेवन करने योग्य दुर्वासा नामक मुनि के रूप में अवतीर्ण तीन मायामय असुर पुरों का दमन करने वाले। दिव्यायुध स्कंद गुरु परमेष्ठी परात्परः अनादिमध्य निधनो गिरीशो गिरिजाधवः। पाशुपत आदि दिव्य अस्त्र धारण करने वाले कार्तिकेय जी के पिता, अपनी प्रकृष्ट महिमा में स्थित रहने वाले, कारण के भी कारण, आदि मध्य और अंत से रहित, कैलाश के अधिपति, पार्वती के पति। कुबेर बंधु श्रीकंठो लोकवर्णोत्तमो मृदुः समाधिवेद्य कोदंडी नीलकंठ परश्वधि। कुबेर को अपना बंधु बनाने वाले, श्याम सुषमा से सुशोभित कंठ वाले, समस्त लोकों और वर्णों से श्रेष्ठ, कोमल स्वभाव वाले, समाधि अथवा चित्त वृत्तियों के निरोध से अनुभव में आने योग्य धनुर्धर, कंठ में हालाहल विष का नील चिन्ह धारण करने वाले परशुधारी।
विशालाक्षो मृगव्याधा सुरेश सूर्यतापनः धर्मधाम क्षमाक्षेत्रम भगवान भगनेत्रभित। बड़े बड़े नेत्रों वाले वन में व्याध या किरात के रूप में प्रकट हो शूकर के ऊपर बाण चलाने वाले, देवताओं के स्वामी, सूर्य को भी दंड देने वाले, धर्म के आश्रय, क्षमा के उत्पत्ति स्थान, संपूर्ण ऐश्वर्य, धर्म, यश, श्री ज्ञान तथा वैराग्य के आश्रय, भग देवता के नेत्र का भेदन करने वाले। उग्र पशुपतिस्ताक्ष प्रिय भक्त परम तपः, दाता दया करो दक्ष, कपर्दी काम शासनः। संहार काल में भयंकर रूप धारण करने वाले, माया रूप में बंधे हुए पाशबद्ध पशुओं को तत्व ज्ञान के द्वारा मुक्त करके यथार्थ रूप से उनका पालन करने वाले, गरुड़ रूप भक्तों से प्रेम करने वाले, शत्रुता रखने वालों को संताप देने वाले, दानी दया निधान एवं कृपा करने वाले, कुशल जटाजूटधारी कामदेव का दमन करने वाले। शमशान नीलय सूक्ष्म शमशानस्थो महेश्वरः लोककर्ता मृगपतिर्महाकर्ता महौषधि। शमशानवासी इंद्रियातीत एवं सर्वव्यापी, शमशान भूमि में विश्राम करने वाले महान ईश्वर या परमेश्वर, जगत की सृष्टि करने वाले, मृग के पालक या पशुपति, विराट ब्रह्मांड की सृष्टि करने के समय महान कर्तव्य से संपन्न, भव रोग का निवारण करने के लिए महान औषधि रूप। उत्तरो गोप्तिर्गोप्ता ज्ञानगम्य पुरातनः नीति सुनीति शुद्धात्मा सोम सोमरतः सुखी। संसार सागर से पार उतारने वाले स्वर्ग, पृथ्वी, पशु, वाणी, किरण, इंद्रिय और जल के स्वामी। रक्षक तत्व ज्ञान के द्वारा ज्ञान स्वरूप से ही जानने योग्य, सबसे पुराने न्याय स्वरूप, उत्तम नीति वाले, विशुद्ध आत्म स्वरूप, उमा सहित चंद्रमा पर प्रेम रखने वाले, आत्म आनंद से परिपूर्ण।
सोमपो अमृतपः सौम्यो महातेजा महाद्युति तेजोमयो अमृतमयो अन्नम यश्च सुधापति। सोमपान करने वाले अथवा सोमनाथ रूप से चंद्रमा के पालक। समाधि के द्वारा स्वरूप भूत अमृत का आस्वादन करने वाले भक्तों के लिए सौम्य रूपधारी, महान तेज से संपन्न, परम कांतिमान, प्रकाश स्वरूप, अमृत रूप, अनुरूप अमृत के पालक। अजात शत्रुरलोकः संभाव्यो हव्यवाहन लोककरो वेदकरः सूत्रकारः सनातनः। जिनके मन में कभी किसी के प्रति शत्रु भाव नहीं पैदा हुआ, ऐसे समदर्शी, प्रकाश स्वरूप, सम्मानीय, अग्नि स्वरूप, जगत के सृष्टा, वेदों के प्रकट करने वाले, ढक्कनानाद के रूप में चतुर्दश माहेश्वर सूत्रों के प्रणेता, नित्य स्वरूप। महर्षि कपिलाचार्यो विश्वदीप्तिस्त्रिलोचनः पिनाकपाणिर्भूदेव स्वस्तिद स्वस्तिकृत सुधिः। सांख्य शास्त्र के प्रणेता भगवान कपिलाचार्य अपनी प्रभा से सबको प्रकाशित करने वाले, तीनों लोकों के दृष्टा, हाथ में पिनाक नामक धनुष धारण करने वाले, पृथ्वी के देवता, ब्राह्मण अथवा पार्थिव लिंग रूप, कल्याणदाता, कल्याणकारी, विशुद्ध बुद्धि वाले। धात्रिधामा धाम करः स्वर्ग सर्वगः सर्वगोचरः। ब्रह्मसृगी विश्वसृक्सर्ग कर्णिकार प्रिय कवि। विश्व का धारण पोषण करने में समर्थ तेज वाले, तेज की सृष्टि करने वाले, सर्वव्यापी, सब में व्याप्त ब्रह्मा जी के उत्पादक, जगत के सृष्टा, सृष्टि स्वरूप, कनेर के फूल को पसंद करने वाले, त्रिकालदर्शी। शाखो विशाखो गोशाखा शिवो भिषगुणोत्तमः गंगाप्लवोदको भव्य पुष्कल स्थपति स्थिरः। कार्तिकेय के छोटे भाई शाख स्वरूप, स्कंद के छोटे भाई विशाख स्वरूप अथवा विशाख नामक ऋषि, वेदवाणी की शिखाओं का विस्तार करने वाले, वेदवाणी की शाखाओं का विस्तार करने वाले, मंगल में भवरोग का निवारण करने वाले वैद्यों में सर्वश्रेष्ठ, गंगा के प्रवाह रूप सिर को जल पर धारण, जल को सिर पर धारण करने वाले, कल्याण स्वरूप, पूर्णतम अथवा व्यापक ब्रह्मांड रूपी भवन के निर्माता, अचंचल अथवा स्थाणु रूप।
विजितात्मा विधेयात्मा भूतवाहन सारथी सगणो गणकायश्च सुकीर्तिश्छिन्न संशय। मन को वश में रखने वाले, शरीर, मन और इंद्रियों से अपनी इच्छा के अनुसार काम लेने वाले, पांच भौतिक रथ का संचालन करने वाले बुद्धि रूप सारथी। मतलब कि ये जो पांच हमारे शरीर की इंद्रियां हैं, उनका संचालन करने के लिए कौन है? हमारे मन के अंदर कौन बैठा है? हमारी चेतना जो कि भगवान स्वरूप शिव हैं। प्रमथ गणों के साथ रहने वाले, गण स्वरूप, उत्तम कीर्ति वाले, संशयों को काट देने वाले। कामदेव कामपालो भस्मोद्धूलित विग्रह भस्म प्रियो भस्मशायी कामी कांता कृतागमः। मनुष्यों द्वारा अभिलषित समस्त कामनाओं के अधिष्ठाता परम देव, सकाम भक्तों की कामनाओं को पूर्ण करने वाले, अपने श्री अंगों में भस्म रमाने वाले, भस्म के प्रेमी, भस्म पर शयन करने वाले, अपने प्रिय भक्तों को चाहने वाले, परम कमनीय प्राण वल्लभ स्वरूप, समस्त तंत्र शास्त्रों के रचयिता। समावर्तो अनिवृत्तात्मा धर्मपुंज सदाशिवः अकल्मषचतुर्बाहुर्दुरावासो दुरासदः। संसार चक्र को भली भांति घुमाने वाले, सर्वत्र विद्यमान होने के कारण जिनका आत्मा कहीं से भी हटा नहीं है, ऐसे धर्म या पुण्य की राशि, निरंतर कल्याणकारी, पाप रहित चार भुजाधारी, जिन्हें योगी जन भी बड़ी कठिनाई से अपने हृदय मंदिर में बसा पाते हैं, ऐसे परम दुर्जय। दुर्लभो दुर्गमो दुर्ग सर्वायुध विशारदः अध्यात्म योग निलय सुतंतुस्तंतुवर्धनः। भक्तिहीन पुरुषों को कठिनता से प्राप्त होने वाले, जिनके निकट पहुंचना किसी के लिए भी कठिन है, ऐसे पाप ताप से रक्षा करने के लिए दुर्ग रूप अथवा दुर्गे संपूर्ण अस्त्रों के प्रयोग की कला में कुशल, अध्यात्म योग में स्थित, सुंदर विस्तृत जगत रूप तंतु वाले, जगत रूप तंतु को बढ़ाने वाले। शुभांगो लोकसारंगो जगदीशो जनार्दनः भस्म शुद्धि करो मेरु रोजस्वी शुद्ध विग्रह। सुंदर अंगों वाले, लोकसार ग्राही, जगत के स्वामी, भक्तजनों की याचना के आलंबन, भस्म से शुद्धि का संपादन करने वाले, सुमेरु पर्वत के समान केंद्र रूप, तेज और बल से संपन्न, निर्मल शरीर वाले।
असाध्य साधु साध्यश्च भृत्यमर्कटरूपधृकः हिरण्यरेता पौराणो रिपुजीवहरो बलि। साधन भजन से दूर रहने वाले लोगों के लिए अलभ्य, साधन भजन परायण सत्पुरुषों के लिए सुलभ। श्री राम के सेवक वानर हनुमान का रूप धारण करने वाले, अग्नि स्वरूप अथवा सुवर्णमय वीर्य वाले, पुराणों द्वारा प्रतिपादित शत्रुओं के प्राण हर लेने वाले, बलशाली। महाहृदो महागर्त सिद्धि वृंदार वंदितः व्याघ्रचरंवरो व्याली महाभूतो महानिधि। परमानंद के समान सरोवर, महान आकाश रूप, सिद्धों और देवताओं द्वारा वंदित, व्याघ्र चर्म को वस्त्र के समान धारण करने वाले, सर्पों को आभूषण की भांति धारण करने वाले, त्रिकाल में भी कभी नष्ट न होने वाले महाभूत स्वरूप, सबके महान निवास स्थान। अमृताशो अमृत वपुः पाञ्चजन्यः प्रभञ्जनः पंचविंशति तत्वस्थ पारिजात परावरः। जिनकी आशा कभी विफल न हो, ऐसे अमोघ संकल्प, जिनका कलेवर कभी नष्ट न हो, ऐसे नित्य विग्रह, पांचजन्य नामक शंख स्वरूप, वायु स्वरूप अथवा संहारकारी, प्रकृति, महतत्व, बुद्धि, अहंकार, चक्षु, श्रोत्र, घ्राण, रसना, त्वक, वाक, वाणी, पाणी, वायु, पायु, पाद, उपस्थ, मन, शब्द, स्पर्श, रूप, रस, गंध, पृथ्वी, जल, तेज, वायु और आकाश, इन 24 जड़ तत्वों सहित 25वें चेतन तत्व पुरुष में व्याप्त। सो ये 24 जड़ तत्व यहाँ पर कहे गए हैं संगत जी, और उसके साथ वो बोलते हैं 25वां जो तत्व पुरुष है वो चेतन है। याचकों की इच्छा पूर्ण करने में कल्प वृक्ष रूप, कारण कार्य रूप। सुलभ सुव्रत शूरो ब्रह्म वेद निधिर्निधिः वर्णाश्रम गुरुर्वर्णि शत्रुजिच्छत्रुतापनः। नित्य निरंतर चिंतन करने वाले एक निष्ठ श्रद्धालु भक्त को सुगमता से प्राप्त होने वाले। मतलब कि अगर रोज आप चिंतन कर रहे हैं निरंतर और एक की आप एक की आशा में बैठे हैं, जैसे कि हमारे गुरुजी की आशा में श्रद्धा से, तो उनको सुगमता से मिल जाते हैं। उत्तम व्रतधारी, शौर्य संपन्न, ब्रह्मा और वेद के प्रादुर्भाव के स्थान, जगत रूपी रत्न के उत्पत्ति स्थान, वर्णों और आश्रमों के गुरु। ब्रह्मचारी, अंधकासुर आदि शत्रुओं को जीतने वाले, शत्रुओं को संताप देने वाले। आश्रम शपणः श्यामो ज्ञानवान चलेश्वरः प्रमाणभूतो दुर्गेय सुपर्णो वायुवाहन। सबके विश्राम स्थान, जन्म मरण के कष्ट का मूलोच्छेद करने वाले, प्रलय काल में प्रजा को क्षीण करने वाले, ज्ञानी, पर्वतों अथवा स्थावर पदार्थों के स्वामी, नित्य सिद्ध प्रमाण रूप, कठिनता से जानने योग्य, वेदमय सुंदर पंख वाले, गरुड़ रूप, अपने भय से वायु को प्रवाहित करने वाले। धनुर्धरो धनुर्वेदो गुणराशिर्गुणाकरः सत्य सत्य परो दीनो धर्मांगो धर्म साधनः। पिनाकधारी, धनुर्वेद के ज्ञाता, अनंत कल्याणमय गुणों की राशि, सद्गुणों की खान, सत्य स्वरूप, सत्यपरायण, दीनता से रहित उदार, धर्ममय विग्रह वाले, धर्म का अनुष्ठान करने वाले।
अनंत दृष्टिर आनंदो दंडो दमयिता दमः अभिवाद्यो महामायो विश्वकर्म विशारदा। अनंत दृष्टि, असीमित दृष्टि वाले, परमानंदमय, दुष्टों को दंड देने वाले अथवा दंड स्वरूप दुर्दांत दानवों का दमन करने वाले, दमन स्वरूप प्रणाम करने योग्य, मायावियों को भी मोहने वाले महामायावी, संसार की सृष्टि करने में कुशल। जय गुरु जी। संगत जी, यहाँ पर भगवान के 250 नाम, 250 names are completed and uh, we'll do 250 names every day, so that way we can do Sahasranam, that means 1000 names of God in 4 days. Uh, so uh, uh, ये विष्णु जी ने शंकर जी की ऐसे आराधना करी थी और बहुत ही हम भागों वाले हैं कि हम एक एक नाम पे हम अपने भगवान का नाम ले सकते हैं। सारे नाम उनके हैं और उनकी आ, मतलब कितनी कृपा है कि हमको वो अलाउ करें अपना ये वर्णन करने के लिए और सुनने के लिए। शुक्राना। जय गुरु जी। Thank you.